आपने लेके जाना है घर की छत पे। आपने घर की छत पे किसी कोने में इन उसको रख देना। और जिस काम जाए, ये देखिए ज़रा मोटी सुई है, ये परोली। प्यारी बच्चियाँ हैं, इतनी नेक तहज़ीब याफ्ता पढ़ी लिखी कि यकीन माने मुझे समझ नहीं आती कि अगर इन बच्चियों के भी रिश्ते नहीं होने तो किस है। मेरा शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ Saadia Sohail, आपकी दोस्त, आपकी हमदर्द। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, खैरियत से हूँ और आप सबकी दुआओं से अल्लाह ताला हिम्मत देता है, चलाए रखता है। अच्छा जी, मुझे आजकल जो बहुत ज़्यादा मुझे मसले मसाइल आए, बल्कि बहुत ज़्यादा फ़ोन आ रहे हैं और मुझे बल्कि मैं आप इस अपने वीडियो के थ्रू आप लोगों के साथ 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 ये माजरत भी करना चाहती हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा कॉल्स नहीं उठा पा रही और वैसे जवाब नहीं दे पा रही क्योंकि मेरी मसरूफियत कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ज़्यादा हुई है। कुछ हमारे बाई इलेक्शंस चल रहे हैं, कुछ डिस्ट्रिक्ट की ड्यूटियाँ लगी हुई हैं, तो मैं सुबह निकलती हूँ, रात गए वापस आती हूँ और फिर इतनी कि एग्ज़ॉस्ट हो चुकी होती हूँ कि बहुत मुश्किल से मैं बस हार्डली मुझे तीन चार पाँच घंटे मिलते हैं मैक्सिमम सोने के लिए। तो इस वजह से आजकल वो इस तरह मैं, लेकिन मैं जो इन वीडियो का, इन वज़ाइफ का मकसद ये होता है कि मैं तमाम मसले जो मेरे पास आते हैं उनको, उनका लुब्बे लबाब जो है, जो ज़्यादातर अक्सरियत में मसाइल होते हैं, मैं उस पर आपको कोई ना कोई ऐसा अमल, ऐसा वज़ीफ़ा बता देती हूँ जो उस मसले का हल होता है। हर इंसान का इंडिविजुअली मसला सुनना डिफ़िकल्ट है, ख़ास तौर पे आजकल जब हमारा एक रूटीन काम बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। तो बहरहाल कोशिश करती हूँ साथ साथ आप लोगों से बात भी हो जाए, लेकिन ये मेरा जो तरीक़ेकार है इससे अब मेरे पास बहुत ज़्यादा मसले आते हैं आजकल जो आ रहे हैं। एक तो माशी परेशानी, दूसरा एक मैंने बहुत ज़्यादा वो कि मियाँ बीवी की Mohabbat, बहुत ज़्यादा ख़वातीन बच्चियों की मुझे कॉलें आई हैं कि मियाँ अगर बाहर गया है तो मुड़कर आया नहीं, गया है तो बुला नहीं रहा, घर पे भी है तो सबकी बातों में आके वो बीवी से अच्छा सलूक नहीं कर रहा। ये मेरे पास इतनी लड़कियां परेशान, इतनी वो रहती हैं।
साथ साथ चाय भी पी रही हूँ, थोड़ी सी समय दर्द हो रही थी। तो इतने मुझे देख कर परेशानी होती है और सुनकर बच्चियाँ रो रही होती हैं, तड़प रही होती हैं कि भाई अपना मुझे हमें ये मसला या समझ नहीं रहा, या सासें प्रॉब्लम कर रही हैं, या घर वाले खुश नहीं हैं। एक तो मेरा अपनी तमाम बहनों से जो सासें हैं और जिनकी बहुएँ हैं, ये कहना मैं चाहती हूँ कि खुदारा जो बहुएँ आती हैं वो आपकी बेटियाँ हैं, घर की रौनक है, उनका भी आपके बेटे की ज़िंदगी में बड़ा एक मकाम होता है और आपका बेटा आपका है, कोई नहीं ले रहा। There is no competition between माँ और बीवी, they are they both are totally different relationship. माँ की जगह माँ का मकाम कोई नहीं ले सकता, और बीवी के हकूक़, बीवी के जो ज़िम्मेदारियाँ, उसको भी खामिद के अलावा कोई नहीं कर सकता। तो इस चीज़ को रिश्तों में तवाज़ुन रखिए, प्यार Mohabbat रखिए, आने वालों को के लिए अपने दिलों को कुशादा कीजिए। और जिस तरह का आप अपनी बेटी के लिए ज़िंदगी चाहते हैं कि वो इंडिपेंडेंट हो, उसको भी हकूक़ मिलें, उसका शौहर उससे Mohabbat करता हो, तवज्जो देता हो, तो इसी तरह आपकी बहुओं का भी हक है, तो ताकि मसाइल कम हो ज़िंदगी में और आपका बेटा भी परेशान रहेगा। अगर आप दोनों तरफ से परेशान रखेंगे तो आपका बेटा कभी खुश नहीं रह सकेगा, और आपका बेटे से अगर आपको प्यार है तो आपको ये नहीं करना चाहिए। अच्छा जी, अब आते हैं रिश्ते नहीं हो रहे बच्चियों के, बच्चों के रिश्ते आते हैं, बात आगे चलती है, बात रुक जाती है। और मेरे नज़र में, मेरी कई अपने बहुत क्लोज़ जानने वालों में, मिलने वालों में इतनी प्यारी बच्चियां हैं, इतनी नेक, तहज़ीब याफ्ता, पढ़ी लिखी कि यकीन माने मुझे समझ नहीं आती कि अगर इन बच्चियों के भी रिश्ते नहीं होने तो किसके होने हैं। लेकिन पता नहीं आजकल हमारा मेयार क्या है, मुझे समझ नहीं आता। और हम कभी ये रंगत थोड़ी कम है या ज़्यादा है, मोटापा लेके कभी पतला बहुत है, कभी मोटी है, कभी कुछ है। अल्लाह के बनाए हुए इन चीज़ों को हमें ज़रा इस पे सोचना चाहिए। हमारी बच्चियां भी कोई भी परफेक्ट हीरोइन या हीरो नहीं होते, हमें उनके अखलाक, किरदार, तालीम और तरबियत को देखना चाहिए। बहरहाल मैं बहुत ज़्यादा डिटेल्स में जा रही हूँ क्योंकि मेरी ज़रा इमोशनल अटैचमेंट है, मैं ख़ुद बेटियों की माँ हूँ तो मैं इस चीज़ को बहुत समझती हूँ। मेरी बड़ी प्यारी दो बहुएँ भी हैं, तीन बेटियाँ भी हैं बहुत ही प्यारी, और अल्लाह का शुक्र है मेरे बहुत अच्छे दामाद भी हैं। अच्छा जी, अब इन तमाम मसलों का हल, कारोबार नहीं चल रहा, नज़र है, हसद है, जादू है, टूना है, एक बहुत ज़बरदस्त अमल लेके आई हूँ आपके पास। बहुत ही आसान है।
एक बार करना है और उसके बाद आपने इसके समरात देखने हैं। अमल कुछ यूँ है कि आपने हर घर में आलमोस्ट दो सब्ज़ इलायचियाँ छोटी, ये वैसे इतनी सब्ज़ नहीं है, ये थोड़ी सी पीली हो गई है। कोशिश ये करनी है, ये तो मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए कर रही हूँ। तो सब्ज़ इलायची हो, फ्रेश फ्रेश दो सब्ज़ इलायचियाँ लेनी है, एक सुई लेनी है, आम सुई धागे वाली। मेरे पास ये सुआ है, <laughs> सुई धागे वाली सुई मैंने मंगवाई, उन्होंने मुझे सुआ दे दिया। हमें ये तीन चीज़ें चाहिए इस अमल के लिए। अमल इंतहाई आसान है, आपने बावज़ू होकर बैठना है और जो आपके मसाइल हैं जिस पे आप फोकस करना चाहते हैं, बच्चियों के रिश्तों के लिए, कारोबार के लिए, सेहत के लिए, जादू टूना नज़र के लिए, घर में बेचैनी के लिए, घर में सलूक ना होने के लिए, जो काम की नीयत करके आपने पहले एक इलायची पकड़नी है, इस पे बिस्मिल्लाह पढ़ कर अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ना है और एक बार सूरह इखलास, कुल अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और दस बार इसमें अल्लाह है, या मुतकब्बिरु या मुतकब्बिरु या मुतकब्बिरु या मुतकब्बिरु, दस बार पढ़कर इस पर आपने फूक मारनी है। और इसको सुई में, सुई बड़ी ख़तरनाक है, अल्लाह करे कि इसमें परोया जाए। ये देखिए ज़रा मोटी सुई है, ये परो लिया। इसी तरह आपने दूसरी इलायची पकड़नी है, अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ते हुए एक बार सूरह इखलास, कुल अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, फिर दस बार या मुतकब्बिरु या मुतकब्बिर या मुतकब्बिरु या मुतकब्बिरु, दस बार पढ़कर फूक मारनी है और इसको इस तरह परो लेना है। ये थोड़ी सुई बहुत मोटी है और जब फ्रेश इलायची होगी, ये ज़रा ड्राई भी हो चुकी हैं और बहरहाल बात समझ में आ गई है, इसी तरह परो लीजिएगा। और आपने इसको परो के आपने इस सुई को इलायचियों समेत इसी नीयत के साथ जिस काम के लिए आपने ये पढ़ा है, आपने लेके जाना है घर की छत पे।
आपने घर की छत पे किसी कोने में इन उसको रख देना और जिस काम की आपने नीयत की है, बच्चों के रिश्ते के लिए, घर के सुकून के लिए, जादू टूने के लिए, कारोबार में तरक्की के लिए, और आपने वापस नीचे आ जाना है। इंशाअल्लाह ताला आप देखिएगा बहुत ही जल्द आपकी वो रुकावटें आपको हटती हुई महसूस होंगी इंशाअल्लाह। इसमें अल्लाह की हिकमतें होती हैं, कुछ अमल ऐसे होते हैं कि इनके नताइज बहुत ज़बरदस्त होते हैं। बहुत शुक्रिया।